How to fix Samsung M twelve switch off problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप स्विच ऑफ प्रॉब्लम फिक्स्ड कर सकते हैं। ठीक है, अगर दोस्तों आपके जो डिवाइस है वो ऑटोमेटिक बंद हो जाते, ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाते, ठीक है, अपने आप ही दोस्तों स्विच ऑफ हो जाते मोबाइल, तो आप उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसी का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो अगर दोस्तों आपको भी करना है प्रॉब्लम सॉल्व, तो दोस्तों वीडियो को आप अंत तक जरूर देखेगा। मैं आपको शो करके बताऊंगा यहाँ पे कैसे आपको ये प्रॉब्लम फिक्स करना है। कई सारे लोग दोस्तों यही प्रॉब्लम फेस करते हैं, ठीक है, उसके कुछ रीजन्स है यहाँ पे जिसके वजह से आपको ये प्रॉब्लम, ये एरर आते हैं। और कई बार दोस्तों कई लोग जो है उसके खुद का सेटिंग के वजह से भी ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ जाते हैं। और दोस्तों कई बार क्या होता है, मोबाइल डिवाइस सॉफ्टवेयर जब कमज़ोर पड़ जाते हैं तब भी दोस्तों ये प्रॉब्लम हमें डिवाइस के अंदर पे देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो सॉल्यूशन करने के लिए वीडियो को अंत तक देखना है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक ज़रूर से कर देना। अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको स्विच ऑफ का इश्यू, स्विच ऑफ का जो प्रॉब्लम आपको आ रहा है उसको फिक्स करने के लिए सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कुछ सेटिंग्स, ठीक है, जो कि आपको अपने मोबाइल पे चेक करना है। तो दोस्तों आप अपने मोबाइल पे जाइए और चेक कीजिए कि आपका जो शेड्यूल मोड है, ठीक है, ऑटो पावर शेड्यूल मोड अगर इनेबल है तो आप उसको बंद करें। कई सारे डिवाइसेस में हमें यह सेटिंग मिल जाते हैं, ठीक है, कई सारे डिवाइसेस में हमें यह सेटिंग मिल जाते हैं और जहाँ से हम अपने फ़ोन को शेड्यूल पे सेट कर जाते हैं और शेड्यूल सेट करने के बाद अपने आप अपने मोबाइल जो है वो बंद हो जाते हैं। तो आपको ऑटोमेटिक शेड्यूल जो है वो बंद करना होगा। उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे ऑटो रिस्टार्ट सेटिंग। तो उसके लिए दोस्तों आप बैटरी एंड डिवाइस में जाके यहाँ पे आप ऑटो रिस्टार्ट सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिलेगा battery and devices and then ऊपर थ्री डॉट्स में क्लिक करते हुए जाना ऑटोमेटिशन पे और आपको ये जो बटन है उसको भी बंद कर देना है, एडेप्टिव पावर सेविंग को भी बंद कर देना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपने मोबाइल पे अगर पावर सेवर वगैरह लगाया हुआ है तो उसको भी बंद कर देना है। तो ये सारे सेटिंग सेट होने के बाद देखिए प्रॉब्लम आपका फिक्स्ड हो जाएगा। तो अगर ये रहा आपका रीज़न तो इससे डेफिनेटली सॉल्व होगा। अगर ये रीज़न नहीं है, कुछ और रीज़न की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो उसका आपको अलग से सॉल्यूशन करना है। मान लीजिए आपके मोबाइल पे कई सारे एप्लीकेशन है और उनमें से कई सारे बैड एप्लीकेशन भी हो सकते हैं। अगर आपने कोई भी अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ एप्लीकेशंस सेट कर दिया अपने मोबाइल पे तो आपको उसे हटाना होगा, डिलीट करना होगा। अगर आपकी स्पेस ऑलरेडी कम्प्लीटली कंज्यूम हो चुका है, ठीक है, फुल हो चुका है स्पेस, तब भी दोस्तों आपको at least forty percent space set करना है अपने मोबाइल पे। तो क्या होता है, कई बार डिवाइस काफ़ी ज़्यादा हेवी हो जाते हैं, ठीक है, लेग करना लग जाते हैं, उसके बाद स्विच ऑफ प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो आपको वो भी ध्यान पे देना है, ज़्यादा हेवी नहीं करना है अपने मोबाइल पर, और साथ ही साथ में आपको ज़्यादा गेमिंग बिल्कुल भी नहीं करना है। चार्जिंग करते हुए गेमिंग नहीं करना है, लॉन्ग टाइम गेमिंग नहीं करना है। अगर आपका मोबाइल पे जो रैम है वो कम है और अगर स्विच ऑफ प्रॉब्लम आ गया तब तो आपको छोड़ना होगा गेमिंग वगैरह करना। थोड़ा फ़ोन को यहाँ पे रेस्ट देना है, उसके बाद चार्जिंग करते रहिए अपने मोबाइल को टाइम टू टाइम, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है अपने फ़ोन के जो यहाँ पे लाइफ है उसको रिकवर कर सकते हैं। साथ ही साथ अपने मोबाइल के जो सॉफ्टवेयर है दोस्तों उसको अपडेट करना कभी भी मत भूलिए, ठीक है। सॉफ्टवेयर अपडेट करते रहेगा, आपका प्रोसेसर स्ट्रॉन्ग होते रहेगा, साथ ही साथ में आपको यहाँ पे प्रॉब्लम्स भी कमी दिखाई देगा मोबाइल पे। तो सॉफ्टवेयर अपडेट करना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है अपने डिवाइस के अंदर पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए सॉफ्टवेयर अपडेट किया है, फिर भी आपको दो तीन दिन के बाद में और प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। अगर ऐसी बात है तो आपको क्या करना है, जनरल मैनेजमेंट सेलेक्ट कर लेना है, स्क्रॉल डाउन करके रीसेट पे जाना है एंड आपको मिलेगा फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन, ठीक है। तो उसमें जाके आप अपने रीसेट के जो ऑप्शन है उसमें क्लिक करना है और मोबाइल को कम्प्लीटली रीसेट कर देना है। तो जैसे आपके मोबाइल कम्प्लीटली रीसेट हो जाएगा, कुछ दिन आप ऐसे ही यूज़ कीजिए अपने मोबाइल को फ्री करके, और उसके बाद दोस्तों देखना आपका जो इशू है अपने आप ही फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने प्रॉब्लम को यहाँ पे सॉल्व कर सकते हो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.